जेपी नड्डा बिहार आएंगे और बिहार आने के बाद जेपी नड्डा 2024 की तैयारी में इस कदर लग जाएंगे कि उनका मकसद इतना है कि कैसे भी हमको बिहार के 40 सीट में से 40 सीट को जीत लेना है। आप समझिएगा इस बात को। एक वो एक वक्त ये भी था जब रामविलास पासवान और नीतीश कुमार के साथ मिलकर एनडीए ने 2019 में उनतालीस सीटों पर जीत दर्ज की थी, लेकिन आज परिस्थितियां दूसरी है। रामविलास पासवान नहीं है, नीतीश कुमार भी उनके साथ नहीं है और इसके बाद भाजपा के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती है वो यही है कि बिहार के 40 लोकसभा सीटों का क्या होगा। और आज जब जेपी नड्डा बिहार के दौरे पर आ रहे हैं तो उनका सबसे बड़ा मकसद, उनका सबसे बड़ा योजना यही है कि हम कैसे भी अपने बूथ लेवल कार्यकर्ताओं के साथ बैठकर इस बात का मीटिंग कर लें कि हमको बिहार के 40 सीटों का क्या करना है। जेपी नड्डा आ रहे हैं बिहार, बिहार के वैशाली, और वैशाली में आकर वो तीन बैठक करेंगे और उसके बाद दिल्ली लौट जाएंगे। अब सवाल कि वो तीन बैठक कैसे होगा? जवाब ये है कि बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं के साथ एक बैठक होगा, अध्यक्ष लोगों के साथ एक बैठक होगा, पन्ना प्रमुख लोगों के साथ एक बैठक होगा और उस बैठक में यह तय किया जाएगा कि कैसे कैसे हम लोगों को अभी से काम करना शुरू करना है और हमारा काम करने का तरीका क्या होगा, कैसे हम नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के इस गठजोड़ को तोड़ेंगे और आखिर हम ऐसा क्या करेंगे कि बिहार के 40 लोकसभा सीटों पर हमारी पार्टी जीत जाए। कहा जाता है कि भाजपा का मैनेजमेंट सारी पार्टियों के मैनेजमेंट से बढ़िया होता है। भाजपा वाले एकदम से जातीय समीकरण बैठाते हैं, एकदम अच्छे तरीके से सब कुछ मिलाते जुलाते हैं और उसके बाद किसी को भी टिकट देते हैं और वो उसी घोड़े पर दाव लगाते हैं जो घोड़ा जीतने का मादा रखता हो। भाजपा वाले तैयारी अभी शुरू कर चुके हैं। 2023 की शुरुआत में हम हैं और भाजपा वाले लगातार इस बात का प्रयास कर रहे हैं कि कैसे भी हमारी पार्टी लोकसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करे। उनका एक मकसद यह भी है कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार का जो गठजोड़ है उसको तोड़ना बहुत जरूरी है। उनको पता है कि तेजस्वी यादव के पास अपना एक कोर वोट बैंक है। उनको पता है कि नीतीश कुमार के वो साइलेंट वोटर्स नीतीश कुमार को ही वोट करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। और जेपी नड्डा का बिहार आना कहीं ना कहीं यह साबित कर रहा है कि जेपी नड्डा अभी से ही इस बात को लेकर टेंशन में है। बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के लिए यह बहुत बड़ी मजबूरी है कि वो बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों को मैनेज करें। 2019 में जितना बहुमत उनको इन दोनों राज्यों से मिला था उतना ही बहुमत इनको 2024 में मिले और लोकसभा चुनाव के मद्देनजर नरेंद्र मोदी को जिताने के लिए भाजपा वाले अब एकदम एक्टिव हो गए हैं। बिहार में सरगर्मी इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि देखिए नीतीश कुमार के साथ जब भाजपा वाले थे तो उनको मालूम था कि नीतीश कुमार और भाजपा को कोई भी नकारेगा नहीं। लेकिन देखिए जो ये नया महागठबंधन बना है जहां नीतीश, तेजस्वी, कांग्रेस, माले सब एक साथ हो गए हैं और भाजपा यहां पर अलग थलग पड़ गई है। उनको पता है कि अगर हमको ये चुनाव जीतना है तो हमको अभी से ही मीटिंग करनी पड़ेगी, अभी से अपने कार्यकर्ताओं को बूस्ट करना पड़ेगा। उनको पता है कि अगर उनके कार्यकर्ता बूस्ट हो गए, उनके कार्यकर्ताओं को उन्होंने ये भरोसा दिला दिया कि भाजपा जीत सकती है, तब भाजपा वाले जीत जाएंगे। जेपी नड्डा वैशाली आकर तीन बैठक करेंगे और तीनों बैठक में 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर बातचीत होगी। ये नजरिया दिया जाएगा कि कैसे कैसे काम करके हमको अपने कार्यकर्ताओं को ये समझाना है कि आप अभी से ग्राउंड पर लग जाइए। अगर भाजपा के कार्यकर्ता 2023 के शुरुआत से ही ग्राउंड पर लग जाते हैं, जब दो, दो, जो, जो चुनाव 2024 में होने वाला है उसमें उनकी हार की गुंजाइश बहुत कम बच जाएगी। लोग कहते हैं कि 2024 में जो लोकसभा चुनाव होगा या फिर आमतौर पर जो लोकसभा चुनाव होता है वो प्रधानमंत्री के चेहरे पर होता है। यहां पर नीतीश और तेजस्वी थोड़े कमजोर पड़ते हैं, लेकिन फिर भी आप भाजपा वालों का प्लानिंग देखिए, उनका स्ट्रेटेजी देखिए कि जेपी नड्डा फिर से बिहार आकर सारी प्लानिंग करने वाले हैं। सारे बूथ अध्यक्ष को, पन्ना प्रमुख को और सारे कार्यकर्ताओं को समझाएंगे कि तुमको ऐसे काम करना है और अगर हम लोगों को जीतना है तो हम लोगों को अभी से एक्टिव होना पड़ेगा। बाकी जेपी नड्डा के आने से बिहार का सियासी पारा चढ़ा हुआ है, इसीलिए भी चढ़ा हुआ है कि देखिए नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव कम से कम 24 के तैयारी में तो अभी नहीं लगे हैं, लेकिन भाजपा वाले अभी से ही 24 का तैयारी कर रहे हैं। और जेपी नड्डा का यहां आना महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है कि अगर वो आते हैं, अपने कार्यकर्ताओं को 24 के चुनाव के लिए बूस्टअप कर देते हैं, तो भाजपा कहीं आगे निकल जाएगी और नीतीश तेजस्वी भी थोड़े से पीछे रह जाएंगे। बाकी इस पे कोई अपडेट आएगी तो आपको मुतला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।